वेल दोस्तों, बिग बॉट सीजन 14 से जुड़ी हुई एक और धमाकेदार और एक्स्क्लोजिव खबर के साथ एक बार फिर हम आप सभी दर्श्कों के सामने हाजिर हैं ये जो खबर है सीजन 13 से जुड़ा हुआ है सीजन 13 की शेहनास कॉरगिल और सीजन 14 की रूबिना दिलाइक दोनों के बीच में कोई comparison नहीं है लेकिन बता देना चाहते हैं की दोनों ही जो हैं उनके बिग बोट सीजन 13 में शेहनास कॉरगिल को काफी ज़्यादा पसंद की आ गया था और सीजन 14 में रूबिना दिलाइक को काफी ज़्यादा पसंद कर रहे हैं और साथी साथ अब रूबिना दिलाइक जो हैं शेहनास कॉर्गिल को टक कर देते हुए नजर आ रही हैं किस मामले में टक कर दे रही हैं? आईए हम आपको बताते हैं आज के Special Report में यही बात लेकिन इससे पहले अगर अब तक आपने हमारी YouTube चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया दोस्तों तो सबसे पहले यूटीब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथी साथ बला आइकन की घंटे को दबाना बिल्कुल भी ना भुलें और सीजन 13 में जिस तरह से शहनास कॉर गिल ने जलवा दिखाया था शायदी कोई दूसरी शहनास कॉर गिल जो है वो आएंगी उस तरह का प्रदर्शित करेंगी परफॉर्म करेंगी और साथी साथ हम आपको बता दें कि आप रूबिना दिलायक अब टक्कर दे रही हैं रूबिना दिलायक जो हैं सिर्फ और सिर्फ रूबिना दिलायक की वो सदसी हैं जो कि शहनास कॉर गिल को टक्कर दे सकती हैं और रूबिना दिलायक जो हैं टक्कर भी दे रही हैं किस मामले में तो हम आपको बता दें कि नैशनल लेवल में तो काफी ज़्यादा पॉप्ल क्या जाता है अब रूबिना जिलायक जो है उनसे आगे निकलते जा रही है और साथी साथ एक पोल के अधार पर हम ये कह रहे हैं जी हाँ दोस्तों एक पोल के अधार पर ये कह रहे हैं और साथी साथ इंटरनेशनल लेवल में इंटरनेशनल लेवल की जो एक अवार्ड इसमें जो है 50 नाम सामने आये थे 50 नाम में शैनास कौर गिल का to नाम शामली था लेकिन बिणा जिला जो था वह शैनास कौर गिल से उपर था जी हा दोस्तों और इसी वजह से उच्छा कॉर गुलना जटो रहे था वह था अगोंच जो बता सकते हैं आज के कास रिपोर्ड में बस इतना ही